तो चलो सिंपल सा केस स्टडी दिखाते हैं। तो देखो इसमें प्रॉब्लम क्या था, तो मैंने थोड़ा सा ट्रेस आउट किया, उसके बाद आ, गया। तो पहले ही बता दूँ, सो लॉन्ग टाइम बाद, क्योंकि काम का थोड़ा ज़्यादा प्रेशर है तो वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो इसलिए तो देखो ये केस स्टडी दिखाता हूँ। ये आसूस का एक सिक्सटी वन का MOTHERBOARD है, आ, इसका मॉडल नंबर है P eight H sixty one M L X three R two point zero, तो लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो इसमें मैंने पावर दे के रखा है ऑलरेडी। तो देखो एक सेकेंड, क्या हुआ, ये बंद हो गया, थोड़ा सा चला, चलने के बाद ये बंद हो गया। फिर से मैं ट्रिगर देता हूँ, तो ये देखो, तो ये क्या हुआ, मैंने जब भी थोड़ा सा पावर, मतलब पावर देने के बाद थोड़ा सा चला, फिर बंद हो गया। और ये दोबारा अगर मैं ट्रिगर दूँ इसको, दोबारा अगर मैं ट्रिगर दूँ, ये देखो ये है इसका फ्रंट पैनल, तो ये नहीं चलता। और डिबग कार्ड में देख सकते हो यहाँ पर जो हमारा है P S on three point three volt का जो एलईडी है वो ग्लो कर रहा है, पर MOTHERBOARD में यहाँ पर एक, इस बोर्ड में एक एलईडी होता है ये वाला, तो ये एलईडी जल नहीं रहा है, पर ये एलईडी में भी ख़राब है। तो अभी हम थोड़ा सा वोल्टेज को दिखाते हैं और ये कहाँ से हो रहा है प्रॉब्लम, पहले मैं थोड़ा सा वोल्टेज चेकआउट करवा दूँ, उसके बाद में तो ये मल्टीमीटर नहीं आ रहा है तो थोड़ा सा दूर लेता हूँ। अब देखो ये मल्टीमीटर आ रहा है तो पास लेना पड़ेगा थोड़ा सा, अब आ रहा है, ठीक है। तो देखो ये है हमारा फ्रंट पैनल, तो डी सी ट्वेंटी पे डालेंगे, एक को ग्राउंड कर देंगे। अब ये है हमारा फ्रंट पैनल, तो यहाँ पर देखो ये जो है फ्रंट पैनल में कितना वोल्टेज है, ये देखो zero point zero point twelve volt और फ्लक्चुएशन कुछ है ज़ीरो पॉइंट ट्वेल्व वोल्ट। तो यहाँ पर कितना वोल्टेज होना चाहिए, थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट, जो कि ये नहीं आ रहा है, पर क्या है कभी कभार आ रहा है, ठीक है। अभी देखो नहीं आ रहा है पर कभी कभार आ रहा है। तो ये वोल्टेज जो है, वोल्टेज का कुछ फ्लक्चुएशन हो रहा है, जिसके वजह से ये बोर्ड अगर आप नॉर्मली यहाँ पर ट्रिगर करो तो ट्रिगर देखो ले नहीं रहा है। तो पहले जब मैंने दिखाने जा रहा था तब एक बार मैंने जब डिबग कार्ड को रिमूव किया, फिर बोर्ड ऑन हुआ था, फिर ये, ये देखो फिर से ये देखो ये बोर्ड ट्रिगर नहीं लेता।
अब वोल्टेज हमारा यहाँ पर नहीं है तो मैंने थोड़ा सा ट्रेस आउट किया। उसके बाद मुझे दिखा यहाँ पर पी एस ऑन जहाँ से पी एस ऑन मिलेगा, वो ये जो कनेक्टर है फ्रंट पैनल का, इस कनेक्टर के साथ डायरेक्ट आईओ से कनेक्शन है। तो आईओ के बाद मैंने थोड़ा सा ट्रेस आउट किया तो देखो ये केस स्टडी मैंने लगभग अलग अलग बोर्ड में बना के रखा है तो इस बोर्ड के ऊपर भी एक डाल रहा हूँ, क्योंकि कहाँ पर होता है वो रजिस्टर, वो इम्पोर्टेंट है। तो मैं माइक्रो पे दिखा रहा हूँ, पहले देखो ये जो यहाँ पर एक रजिस्टर है, इसके इनपुट में इनपुट में कहाँ गया, एक सेकेंड, कौन सा वाला देखा था, हम्म, एक सेकेंड, फाइव वोल्ट वाला, ज़ीरो पॉइंट टू, सॉरी मुझे नहीं दिख रहा, एक सेकेंड मैं थोड़ा सा देख लूँ कौन सा वाला रजिस्टर था, ये वाला रजिस्टर था, एक सेकेंड, एक सेकेंड मैं थोड़ा सा खुद देख लूँ कौन सा रजिस्टर था। हम्म, एक दो तीन, ये वाला या फिर ये एक सेकेंड, एक सेकेंड मैं दिखा रहा हूँ, थोड़ा सा, थोड़ा सा होल्ड कर जाओ भाई। कहाँ गया मेरा एलईडी? यहाँ पर लाइट का थोड़ा सा कॉम्बिनेशन कम है। एक दो तीन, तो पहले मैं इसको ज़रा ऑफ कर देता हूँ बोर्ड को, क्योंकि पहले थोड़ा सा चेक करना है कौन सा पिन से ये कनेक्टेड है। तो ये हमने लग बाजार मोड पे डाल दिया। तो अभी देखो यहाँ पर मैं बाद में पास माइक्रो पे दिखा रहा हूँ, क्योंकि मोबाइल से ऐसे नहीं समझ पाओगे। तो हमारा ये जो पॉजिटिव है वो मुझे ढूंढना है, वो रजिस्टर कहाँ पर, ये वाला, सॉरी ये इतना राष्ट्र है, मैं दिखाता हूँ अभी, क्योंकि ये इतना राष्ट्र है, इसका आउटपुट में मिल रहा है, पर इनपुट में जो वोल्टेज जाता है इनपुट से लेके यहाँ तक वो नहीं मिल रहा है। अभी देखो कौन सा वो रजिस्टर था, मैं दिखाता हूँ थोड़ा सा। ये रजिस्टर से ये दिक्कत हो रहा है, ये छोटा सा काम है, बस ढूंढना है आपको, और आपको अगर मिल जाए तो इजीली आप ट्रेस आउट कर लो तो सॉल्व हो जाएगा। एक सेकेंड मैं दिखाता हूँ। तो देखो बेसिकली एक सेकेंड, ये देखो, ये जो हमारा रजिस्टर है ये वाला, मतलब कि ये वाला जो रजिस्टर है, ये वाला रजिस्टर से हमारा ये जो पावर बटन है ये पॉजिटिव यहाँ से यहाँ तक कनेक्ट है, मतलब यहाँ से यहाँ से यहाँ तक ये डायरेक्टली कनेक्टेड है और वोल्टेज हमारा 3.3 यहाँ पर है, पर यहाँ पर आ नहीं रहा है। ये देख सकते हो कितना रास्ट है, ये रजिस्टर काम नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से ये ट्रिगर नहीं ले रहा है। और यहाँ का जो वोल्टेज है 3.3 ये डायरेक्टली गया है आयो पे। कहाँ गया? ये आ रहा है, एक सेकेंड, ये बहुत दूर है, मुझे थोड़ा सा हटाना पड़ेगा। एक सेकेंड, कहाँ गया? ये आयो से आ रहा है, ठीक है, तो देखने की ज़रूरत नहीं है, ये आ रहा है आयो से। तो आयो से आके ये आयो से आने के बाद ये इस रजिस्टर का यहाँ पर आ रहा है और एक सेकेंड, इस रजिस्टर का यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। और यहाँ से सप्लाई अगर यहाँ तक जाएगा तो इस स्विच पे आएगा। अगर इस स्विच पे आता है, इस बटन पे अगर आता है तो ये जो दोनों स्विच है, हम जब ऐसे ट्रिगर देते हैं तब जाके बोर्ड ऑन होता है। तो देखो इसमें क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है। मैं मैं बस एक पहले पहला स्टेप जो है, मैं अभी एक शोल्डरिंग स्टेशन से इसको थोड़ा सा क्लीन करके दोनों साइड को शोल्डरिंग करूँगा। उसके बाद देन हम देखेंगे कि हमारा वोल्टेज का इम्प्रूव है कि नहीं वहाँ पर, ठीक है। तो होल्ड करो, मैं स्टैंड पे लगा देता हूँ इसको। तो बिना माइक्रो पे ये आ, के बिना ये देख नहीं सकते हो। तो अभी देखो क्या करना है, ये बोर्ड ट्रिगर क्यों नहीं ले रहा है, बस इतना सा ही काम है। अभी देखो आपको अगर लॉजिक पता है तो आप इजीली मतलब वोल्टेज के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी आप रखते हो, आपका है नॉलेज, तो कोई भी बोर्ड चाहे जो भी सीरीज में हो, इसके जगह अगर कोई और बोर्ड आ जाता तो ट्रेसिंग आपका एक ही तरह से करना है, चाहे आप पेपर स्कीमेटिक के साथ करो या फिर नॉलेज है आपको स्कीमेटिक हर वक्त। डेस्कटॉप बोर्ड में मैं बेसिकली बता दूं, डेस्कटॉप बोर्ड में मतलब स्कीमेटिक बहुत ही कम लगता है, क्योंकि आ, पर आ, सब सबको ऐसे नहीं है, कुछ कुछ लोगों को लगता है। पर आ, कौन सा कौन सा बोर्ड में स्कीमेटिक आपको लगेगा, जो 300 सीरीज के अपर में जो बोर्ड आ रहा है उस बोर्ड को अगर आप रिपेयर करना चाहते हो तो आपको स्कीमेटिक थोड़ा सा लगेगा, चाहे जो भी कंपनी का हो, आसूस, एमएसआई, गीगाबाइट, जो भी कंपनी का हो, एजरॉक। तो देखो <clears throat> अभी हमें आ, मोबाइल से तो नहीं देख पाओगे कैमरा से, तो फिर भी मैं और एक बार दिखा देता हूँ कौन सा रजिस्टर है। तो ये था हमारा वो रजिस्टर जो कि राष्ट्र है, जो कि वोल्टेज हमारा इनपुट में मिल रहा था और आउटपुट से यहाँ यहाँ तक जा नहीं रहा था, जो कि ग्राउंड से अगर हम शॉर्ट करें तो ट्रिगर नहीं ले रहा था। तो अभी काम बस इतना ही करना है हमें, एक शोल्डरिंग स्टेशन लेना है और ये जो रजिस्टर है रजिस्टर को हम कुछ भी नहीं करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पर पेस्ट डालेंगे और इसको थोड़ा सा शोल्डरिंग कर देंगे, इनपुट आउटपुट दोनों साइड को ही, ठीक है। तो चलो ये ले लिया हमने थोड़ा सा पेस्ट, और पेस्ट चाहिए थोड़ा सा, और ये मैं ट्वीज़र से ले लेता हूँ। और कहाँ रखा मैंने भाई, कहाँ रखा था paste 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 paste, मिल गया, मिल गया। तो मैं बस कर लेता हूँ क्योंकि मैंने तो बस दिखा दिया आपको, बस वही करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। मैं बस थोड़ा सा इस रजिस्टर का इस साइड में और इस साइड में, दोनों साइड पे थोड़ा सा मैं बस शोल्डरिंग स्टेशन से इसको टचअप कर रहा हूँ, ठीक है। बस थोड़ा सा टचअप कर रहा हूँ पेस्ट डाल के। बस काम बस इतना ही है। अब चाहे 500 इसका आप चार्ज करो, 300 करो, आपके पेस के हिसाब से ये आप चार्ज करो, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि मेन काम जो है ये ढूंढना वो आपने किया, चाहे एक दिन से किया हो या फिर एक मिनट पे किया हो, पर आप नहीं सॉल्व किया, पर आपके हिसाब से इसका चार्ज बनना चाहिए। पर बहुत ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि बोर्ड के हिसाब से चार्ज करना है, देखना है कौन सा चिपसेट का बोर्ड है उसके ऊपर चार्ज बनता है, ठीक है। बोर्ड का एक वैल्यू होता है, उसके ऊपर डिपेंड करके चार्ज बनता है। कोई भी बोर्ड जो भी काम करते हैं ऐसे ही चार्ज करते हैं बोर्ड भी, चाहे वो एक मिनट काम करे या फिर एक घंटा या फिर दो दिन या फिर तीन दिन, वो उसके ऊपर डिपेंड करता है कितने दिन में वो बोर्ड को रिपेयर करेगा, एक मिनट या फिर एक हफ्ता। पर चार्ज वही होगा जो वो तय करेगा और बोर्ड के हिसाब से ही करना चाहिए, ठीक है। क्योंकि ये 61 का बोर्ड है, आराम से इसका 6000 इसका आराम से प्राइस है। न्यू न्यू तो आता नहीं है, अगर सेकेंड हैंड में जाए तो भी 3000, तो 3000 अगर प्राइस है तो 500 आप इजीली चार्ज कर सकते हो। तो हो गया, अभी फिर से दिखाने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं एक बार माइक्रो पे देख लेता हूँ। हाँ तो आप देख लो एक बार, ये देखो, ये है वो आईसी रजिस्टर जिसको मैंने इसको प्रॉपर शोल्डरिंग किया। अब देखो ये क्लियर दिख रहा है, ये जो रजिस्टर है, इस रजिस्टर यहाँ से यहाँ तक जाता है और यहाँ से आयो से कनेक्टेड है, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे एक बार कि बोर्ड में अब ये टिगर लेता है कि नहीं, बस वही देखना है, ठीक है। तो दिया। और डिबग कार्ड यहाँ पर लगाते हैं। डिस्प्ले आए ना आए वो बाद में, वो टॉपिक बाद में है। पहले हमें देखना है बोर्ड। अच्छा कीबोर्ड एक कनेक्ट कर देता हूँ इस पर आएगा तो पता चल जाएगा। तो अभी लो मैं पावर देता हूँ इसको, पावर दिया तो देखो डिबग कार्ड में इसका फिर से एलईडी आ चुका है, ये आ गया। पर ये जो एलईडी है बोर्ड का ये अभी भी जल नहीं रहा है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये एलईडी कटा हुआ है। तो अभी हम टिगर देखें, एक बार सिंपली देख लेते हैं। तो देखो टिगर लिया है बोर्ड, फैन, अच्छा फैन भी चल रहा है, लूज है ये थोड़ा सा फैन का कनेक्टर। अभी डिस्प्ले, हाँ डिस्प्ले आया है, डिस्प्ले डिस्प्ले आ गया कीबोर्ड पे। एक सेकेंड, ये बाजार काम करेगा कि नहीं पता नहीं। <coughs> फिर से पावर दिया, हाँ देखो बाजार काम कर रहा है, हाँ डिस्प्ले आ गया। ये देखो कीबोर्ड पे देख सकते हो, अभी मॉनिटर पे मैं दिखा नहीं पाऊंगा क्योंकि मेरा माइक्रोस्कोप कनेक्टेड है। ये देखो डिस्प्ले आ चुका है, इसी बोर्ड से कनेक्टेड है, ठीक है। तो ये है छोटा सा एक केस स्टडी, पर अच्छा लगेगा। तो ट्राई करते हैं वीडियो डालने की, पर क्या है टाइम मिले तब डालेंगे ना। तो देखो ये जो हमारा अभी प्लेस था, कहाँ गया कहाँ गया, ये देखो बोर्ड में डिस्प्ले आ गया, बोर्ड चल रहा है, कीबोर्ड पे देख सकते हो डिस्प्ले है, कीबोर्ड कनेक्टेड है। और ये जो रजिस्टर है ये मैंने शोल्डरिंग कर दिया। अभी एक चीज़ दिखाना है थोड़ा सा वीडियो इन करने से पहले, अभी इसका वोल्टेज दिखा देता हूँ थोड़ा सा, नहीं तो आ, कैसे काम हुआ ये समझ में नहीं आएगा। काम कैसे हुआ ये भी जानना चाहिए, क्योंकि आपको पता होना चाहिए, क्योंकि तो काम कैसे हुआ हमारा। तो डीसी ट्वेंटी पे जाने के बाद ये हो गया हमारा मल्टीमीटर, थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ, ये हो गया हमारा मल्टीमीटर। और बोर्ड अभी चल रहा है, डिस्प्ले है बोर्ड पे। तो अभी एक को ग्राउंड करते हैं हम, एक को ग्राउंड करते हैं, और ये देखो फोन पावर बटन पे कितना वोल्टेज अभी है, तब जीरो पॉइंट समथिंग था, याद नहीं है। और अभी फ्लक्चुएशन नहीं है तो थ्री पॉइंट फोर वोल्ट है। और थ्री पॉइंट ये डाल देता हूँ यहाँ पर। और ये जो रजिस्टर था जब जो हमने रिसोल्ट किया है, कहाँ गया कहाँ गया ये वाला, ये देखो three point four volt, three point forty one, मतलब रजिस्टर का इनपुट में थ्री पॉइंट फोर्टी वन, आउटपुट में भी कहाँ गया, एक सेकेंड, ये हिल गया, थ्री ये ग्राउंड नहीं हो रहा है, यहाँ पर MOTHERBOARD में जो डाला मैंने वो हट रहा है, अब हो गया ग्राउंड। तो देखो थोड़ा सा आ, ये है three point forty one input output three point forty one और ये गया है पावर बटन थ्री पॉइंट फोर्टी वन, तो तीनों पे सेम है। अभी इसको बोर्ड को हम ऑफ करेंगे, सॉरी अभी बोर्ड को ऑफ कर दिया मैंने, इसको हटा देता हूँ, ये साला डिस्टर्ब कर रहा है कैमरा का फोकस बार बार, तो तू हट जा भाई, पर ये काम का है बहुत ये बंदा। तो देखो अभी हम जाएंगे क्या मल्टीमीटर पे, कंटिन्यूटी पे, बीप मोड पर, डायोड मोड पे, ठीक है। तो ये है हमारा पावर बटन और ये है वो रजिस्टर। ये देखो बीप कर, बीप कर रहा है, ये वोल्टेज है क्या, इससे कनेक्टेड है, और इनपुट में भी ये इनपुट कनेक्टेड है, सॉरी आउटपुट नहीं, आउटपुट से नहीं आएगा, इनपुट से डायरेक्ट बीप करेगा, आउटपुट से ओम्स आएगा। ये देखो आउटपुट से ओम आ रहा है क्योंकि ये आयो से कनेक्टेड है इसलिए। तो ये था छोटा सा केस स्टडी, कौन सा रजिस्टर है क्लियरली दिखा दिया, और क्वेश्चन मत करो कहाँ पर है, कितना है, वैल्यू कितना है, वैल्यू अच्छा वैल्यू देख लेते हैं एक बार, क्योंकि बहुत सारा लोग जो है वो वैल्यू भी पूछेगा कितना वैल्यू है। एक सेकेंड बताते हैं भैया, रुक जाओ थोड़ा सा। वैल्यू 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 तो रजिस्टर मतलब ठीक है, कितना दे रहा है, थ्री थर्टी टू ओम्स का है, ठीक है, थर्टी टू ओम्स का है लगभग, थोड़ा सा आसपास हो, थर्टी से लेके थर्टी फाइव तक हो सकता है। तो थर्टी टू ओम्स का रजिस्टर है, और रजिस्टर कहाँ पर प्लेस है वो मैंने दिखा दिया है। और तो अगर आप चाहो तो चेंज कर सकते हो और रिसोल्ड भी कर सकते हो। अगर आप, आपके पास अगर सेम बोर्ड है, अगर रजिस्टर बुक्स है आपके पास तो आप चेंज भी कर सकते हो। इधर आप एक बार आ, मतलब शोल्डरिंग करके देखो, अगर हो जाता है तो बढ़िया, नहीं हुआ तो आप चेंज कर दो। वैल्यू तो मैंने बता दिया। तो चलो मिलते हैं किसी नेक्स्ट केस स्टडी पे, तब तक के लिए लव you all, जय हिंद।